नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी खांसी को दूर करने के लिए कुछ एक होममेड रेमेडीज़ के बारे में जानते हैं। आप सभी जानते हैं कि खांसी हो जाती है तो कितनी तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है, इसीलिए पहले ही मैं आप सभी को बताया है और सारे एपिसोड्स में भी कि खांसी तीन सप्ताह से ज़्यादा रह जाए, चार सप्ताह से, तो आपको डॉक्टर से ज़रूर दिखा लेना चाहिए। लेकिन स्टार्टिंग में खांसी हो तो आप इन उपायों के द्वारा बहुत आसानी से उसे दूर कर सकते हैं। खांसी एवं सूखी खांसी में काली मिर्च और मिश्री मुख में रखने से गला खुल जाता है और खांसी की प्रॉब्लम दूर होने लग जाती है। काली मिर्च और मिश्री बराबर मात्रा में लेकर पीस लें, फिर इसमें इतना घी मिलाएं कि गोली बन जाए। इस गोली को मुख में रख करके चूसने से हर प्रकार की खांसी मिट जाती है। या 10-10 काली मिर्च पीसकर शहद में मिला करके सुबह शाम चाटें। रात को काली मिर्च और दूध गर्म करके, ये बहुत ही लाभदायक प्रयोग है। पीसी हुई 10 काली मिर्च एक चम्मच घी में मिला करके चाटने से भी सूखी खांसी ठीक होती है। पाँच काली मिर्च और चौथाई चम्मच पीसी हुई सौंठ एक चम्मच शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटने से कफ वाली खांसी में लाभ होता है। गले में कफ जमा होने एवं खांसी में सेंधा नमक मुख में रखकर धीरे धीरे चूसना लाभकारी है। अजवाइन खा करके गर्म पानी पीने से खांसी ठीक हो जाती है। पान में अजवाइन डालकर खाने से रात को खांसी चलना या उठना बंद हो जाता है। अदरक का रस और शहद 30-30 ग्राम हल्का गर्म करके हर रोज़ तीन बार 10 दिन पीने से खांसी दमा में लाभ होता है। गला बैठ जाने एवं जुकाम में भी यह प्रयोग बहुत ही लाभकारी होता है। खटाई एवं दही इत्यादि का परहेज करें। दमे में अदरक को घी में तल करके भी आप ले सकते हैं। 12 ग्राम अदरक के टुकड़े करके 250 ग्राम पानी, दूध और शक्कर में मिलाकर चाय की भांति उबाल करके पीने से खांसी जुकाम ठीक हो जाते हैं। अथवा घी में गुड़ डालकर गर्म करें, दोनों को मिलाकर एक हो जाने पर 12 ग्राम पीसी हुई सौंठ डालें। यह एक मात्रा है। इसे सुबह निहार मुंह यानी कि बिना कुछ खाए पिए नित्य सेवन करने से खांसी जुकाम में लाभ होता है। एक नींबू पानी में उबाल लें, फिर निकाल करके कांच के गिलास में निचोड़ें। इसमें एक औंस ग्लिसरीन और तीन औंस शहद मिला करके हिलाएं। इसका एक एक चम्मच तीन बार लेने से खांसी चलना बंद हो जाती है। शहद खांसी में आराम देता है। 12 ग्राम शहद दिन में तीन बार चाटने से कफ निकल जाता है और खांसी ठीक हो जाती है। ज्वर, खांसी, श्वास रोग में तुलसी की पत्तियों का रस दो ग्राम और इतना ही अदरक का रस पाँच ग्राम शहद में मिला करके सुबह शाम चाटने से लाभ होता है। जुकाम, खांसी, गलशोथ और फेफड़ों में कफ जमा होने पर तुलसी के सूखे पत्ते, कत्था, कपूर और इलायची लेकर उसमें नौ गुना शक्कर मिला करके सभी को बारीक पीस लें। इसे चुटकी भर सुबह शाम सेवन करने से लाभ होता है। जीर्ण ज्वर और खांसी तथा सीने में दर्द होने पर तुलसी के पत्तों के रस में मिश्री मिलाकर के सेवन करना लाभकारी होता है अथवा तुलसी का रस तीन ग्राम मिश्री, छः ग्राम और तीन नग काली मिर्च मिला करके लेने से छाती की जकड़न, पुराना बुखार और खांसी नष्ट हो जाती है। पाँच लौंग भून करके तुलसी के पत्तों के साथ चबाने से सब तरह की खांसी में लाभ होता है। केवल तुलसी के पत्तों के काढ़े के सेवन से भी खांसी ठीक होती है। तुलसी की सूखी पत्तियों और मिश्री चार ग्राम की मा, एक मात्रा सेवन करने से खांसी और फेफड़ों के घरघराहट की समस्या दूर हो जाती है। तुलसी के पत्ते और काली मिर्च बराबर मात्रा में लेकर के पीस लें। इसका मूंग के आकार की गोलियाँ बना लें। इसकी एक एक गोली दिन में चार बार लेने से काली खांसी भी ठीक हो जाती है। तुलसी, अदरक और प्याज का रस शहद के साथ सेवन करने से खांसी नष्ट होती है, बलगम बाहर निकल जाता है। तुलसी की 12 ग्राम हरी पत्तियों का काढ़ा बना करके उसमें चीनी एवं गाय का दूध मिला करके सेवन करने से भी खांसी और छाती का दर्द दूर हो जाता है। खांसी में तुलसी का सूखा चूर्ण शहद में मिला करके चाटने से भी लाभ होता है। तुलसी और अदरक बराबर मात्रा में पीसकर एक चम्मच रस निकालें, इसमें एक चम्मच शहद मिला करके चाटने से खांसी एवं गले के रोग नष्ट हो जाते हैं। खांसी बार बार चलती हो यानी कि आती हो तो मिश्री का टुकड़ा मुख में रख करके चूसने से आराम मिलता है, या फिर लौंग आप मुंह में रख सकते हैं, या फिर हल्दी की गांठ को भून करके मुख में रख सकते हैं, इससे भी लाभ होता है, आपकी खांसी गायब हो जाती है। यदि तेज़ खांसी या दमे का दौरा पड़ा हो तो बिना दूध की गर्म कॉफ़ी पीने से लाभ होता है। कॉफ़ी पेशाब अधिक लाती है तथा इसके सेवन से हृदय एवं सांस की नलियाँ फैलती हैं, जिसकी वजह से आपको आराम मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो खांसी को दूर करने के लिए ये थी कुछ एक होममेड रेमेडीज जिसके सहारे आप खांसी की समस्या से निजात पा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।